यह है अत्रा सरकार का प्रवेश द्वार और हम आज आई हुए हैं अत्रा सरकार आईए चलते हैं यह देखिए आप देख सकते हैं यहां से इस पस्ट हनमान मंदिर का द्रस्ट चार ओर यह पहाड़ियों से घहरा हुए छेत्र है और यहां पर हनमान जी की साक्षात मूर्ति ब्राजमान है जो ग्रामीनों की आस्था का केंद्र हैं जाला मधरी पसाथ जाला पसाथ जाला पसाथ अलते उस्ट चाह्ट पने और क्योंत फाल मुग्द्ध जी आफ्राज मूसे आए उपोड़ी करियों अलते खर्चियों अलते ने ये हैं हमारे परम्ट्रवु स्री अट्रा सरकार और आज महांद जी तो कहीं बाहर गए हुए हैं उनके दर्षन नहीं हो पाए लेकिन जो इस मंदिर के पुजारी जी हैं उनके दर्षन सुलब हो गए ये रहे हमारे महाराज जी जिनके द्वारा हमें दर्षन का लाभ मिला गुलिए अट्रा सरकार और की जै ये अट्रा सरकार में ही इस्थापित भगवान संकर की अति प्राचीन मूर्ती है आप देख सकते हैं इस मंदिर का जीरो धार कराया गया है जिसमें महांद जी का बहुत बड़ा योगदान रहा है जिसमें की उन्होंने भक्तों को प्रिरेत करके और इस मंदिर का जीरो धार करा दिया यह है महांद जी के भजन करने का स्थान सामने आप देख रहे हैं यह दो मंजल का संदर मकान बना हुआ है और यह रहा समाधी इस्तर भजन के इन कुछ भी कहें आप भक्तों के बैठने के लिए जगह यहीं पर यगवेदी बनी हुई है जहां समय समय पर यगवेदी इन उस्ठान होते रहते हैं यह इस्ठान बड़े ही संदर प्राकृतिक द्रस्तियों से भरा हुआ है मित्रों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें और अपने मित्रों को सेर करें बहुत बहुत धन्यवाद यह इस्ठान संदों के रुकने के लिए बना हुआ है जब कभी कोई संद आ जाते है